पूरी तैयारी है चुनाव को लेकर, पार्टी की भी तैयारी है, हमारी भी तैयारी है, सभी कार्यकर्ता तैयार हैं। बीपीआर है, पचास हज़ार वोटर जीतूंगा, पार्टी ने टिकट दिया तो। महागठबंधन फेल हो गया था, ये तो गठबंधन है। विरोधी है वे खुश हो नहीं सकते। जो विरोधी पार्टियों के कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वे कभी खुश हो नहीं सकते। वैसे जनता खुश है। और विरोध को ताकत के रूप में लेना चाहिए कि ये विरोध हमें ताकत दे रहा है और और ताकत के साथ, होशियारी के साथ अपने काम पर लगे रहना चाहिए, जनता की सेवा करते रहना चाहिए। जो महागठबंधन था वो फेल हो गया था। ये जिला मुजफ्फरनगर है, ये किसी को बख्शता नहीं।
साढ़े चार साल प्रदेश सरकार के पूरे हो चुके हैं, उसको लेकर सभी विधायकों ने अपने कार्य गिनाने शुरू कर दिए हैं। आज हमारे साथ खास बातचीत के लिए और कितना विकास इन साढ़े चार सालों में किया गया, इसी को लेकर आज हमारे साथ खास बातचीत के लिए विक्रम सैनी जी जो मौजूदा विधायक हैं वो मौजूद हैं। उनसे जानेंगे कि आखिर उन्होंने अपने क्षेत्र में और क्षेत्रवासियों को साढ़े चार सालों में कितना विकास दिया है और जनता इस बार अगर विधायक के रूप में देखना चाहती है तो वह किसे देखना चाहती है। विक्रम जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यूज़ चैनल पर।
जी धन्यवाद, बहुत बहुत।
विक्रम सैनी जी, ये बताइए, सबसे पहले आपका मेरा मेरा क्वेश्चन ये होगा कि आपकी राजनीति की शुरुआत कहाँ से हुई और कैसे हुई?
मेरी राजनीति की शुरुआत 2005 में ग्राम प्रधानी से हुई। 2005 में ग्राम प्रधानी का चुनाव लड़ा, चुनाव जीता अच्छी वोटों से और वहीं से शुरुआत हुई। फिर 2015 में जिला पंचायत का चुनाव लड़ा, वो मैं ज़िले में टॉपर रहा। उसके बाद 2017 में भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दे दिया विधानसभा का, उसमें मैं कमिश्नरी में सबसे ज़्यादा वोट लेकर जीता।
अगर बात करूँ मैं 2017 में विधायकी का चुनाव लड़ा आपने, कितनी वोटों से जीते और किन किन लोगों को अपने सामने मात दिया आपने?
मैंने सैंतीस हज़ार वोटों से जीत हुई, सत्तानवे हज़ार वोट मिली थी। जो मेरे सामने वाला था वो सैंतीस हज़ार वोट से जीता। और जो बसपा का उम्मीदवार था, जिनके पिताजी सांसद भी थे, राज्यसभा सदस्य और मायावती की सरकार में मंत्री भी रहे, राज्य मंत्री, उनके बेटे को मैंने जमानत जब्त कराई उसकी। मतलब मुझे अगर मैं सैंतीस हज़ार जीतता तो उसे तीस बत्तीस हज़ार वोट मिले थे।
तो देखा जाए तो कहीं ना कहीं जनता का काफ़ी भरपूर प्यार मिला।
तो धुरंधर थे, भरपूर प्यार है, भी प्यार है, पचास हज़ार वोटर जीतूंगा, पार्टी ने टिकट दिया तो।
तो इस बार चुनाव को लेकर क्या तैयारियाँ?
पूरी तैयारी है चुनाव को लेकर, पार्टी की भी तैयारी है, हमारी भी तैयारी है, सभी कार्यकर्ता तैयार हैं और सभी सीटें जीतेंगे। बहुत अच्छा हमारे ज़िले का माहौल है, प्रदेश का माहौल बहुत बढ़िया। तीन सौ पच्चीस सीटों से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी को सीट मिलेंगी।
क्या लगता है जिस तरीके से गठबंधन दोबारा एक बार हुआ है तो इस बार सफल हो पाएगा या दोबारा विफल रह जाएगा?
महागठबंधन फेल हो गया था, ये तो गठबंधन है। जो महागठबंधन था वो फेल हो गया था। ये जिला मुजफ्फरनगर है, ये किसी को बख्शता नहीं। महागठबंधन में जो सबसे बड़े नेता लोक दल के चौधरी अजीत सिंह जी लड़े थे, संजीव बालियान जी ने उन्हें हरा दिया था। जनता ने संजीव बालियान जी को वोट दिया था। तो ये तो छोटा सा गठबंधन है। लोक दल सपा का कोई गठबंधन मायने नहीं रखता, क्योंकि दोनों विरोधी पार्टियां हैं। जाट लड़कों को सचिन गौरव की हत्या कवाड़ में कर दी गई थी, मलिकपुरा कहते ये वही कवाड़ गाँव।
अच्छा, छोटा सा मेरा क्वेश्चन है कि विधायक का जब चुनाव लड़ा, आप विधायक बने, विधायक में कुछ ऐसा काम किया होगा जिससे आप चर्चित हुए, काफ़ी फेमस हुए क्षेत्र में, कौन सा कार्य रहा वो?
देखो, सबसे बढ़िया काम तो मैंने किया है, गंग नहर है, खतौली को जा रही है, वहाँ पर पिकनिक पॉइंट बनवाया है। उसको लोग छोटा हरिद्वार भी कहने लगे। रोज़ आरती होती है, लाइटों की जगमगाहट होती है, कैमरे लगवा दिए, बड़ी बड़ी लाइटें लगवा दी। तो सबसे मेरा जो काम है, जो जनता सराह रही है वो है। और ऐसी सड़कों का निर्माण जो 20 साल से टूटी पड़ी थी, कई गांवों के लोग परेशान थे, शुगर मिल के पीछे और स्टे दोनों के बीच में रेलवे स्टेशन और शुगर मिल, शेखपुरा रोड बोलते हैं, कई गांवों से को जोड़ती हुई वो मैंने बनवाई।
अच्छा, विधायक विधानसभा कौन सी लगती है?
मेरी खतौली विधानसभा है।
तो कितना क्षेत्र में विकास किया साढ़े चार साल में, कितनी जनता खुश है आपके विकास को लेकर?
भाई जनता तो सारी खुश है, जो विरोधी है वे खुश हो नहीं सकते। जो विरोधी पार्टियों के कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वे कभी खुश हो नहीं सकते। वैसे जनता खुश है, तभी तो उन्होंने सत्तानवे हज़ार वोट दिए थे। अब भी मैं जा जाता हूँ, कोई विरोध तो होता नहीं, लोग खुश रहते हैं। और मैं ये प्रत्येक गांव में बीस बीस पच्चीस पच्चीस बार जा चुका हूँ और दो चार गांवों को छोड़कर सारे में काम हो चुका है। वे इसलिए छूट गए, बीच में कोरोना आ गया था, हमारी निधि हमको नहीं मिल पाई थी, तो कोरोना में खर्च हो गया सारा पैसा, तो दो चार गांवों को अब ले लेंगे।
अच्छा, आपने बताया कि आपका किसी भी गांव में विरोध नहीं है। अगर मैं विरोध के ऊपर बात करूं तो भाजपा के कुछ विधायक ऐसे हैं जिनका कई गांवों में विरोध किया जाता है, जनता उन्हें अपने गांव में घुसने नहीं देती। उन विधायकों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
ऐसा है, राजनीति में विरोध भी होता है, तो कहीं कहीं ऐसा होता है कि विपक्ष हावी हो जाता है, कुछ अपने कारणों से कोई विपक्ष को एक मौका मिल जाता है तो वे, लेकिन राजनीतिक व्यक्ति का विरोध कोई मायने नहीं रखता। नरेंद्र मोदी का कितना विरोध हो रहा, वे दोबारा प्रधानमंत्री बन गए, पहले ज़्यादा सीटें आई, तो विरोध भी एक राजनीति का हिस्सा है। वो विरोध को ताकत के रूप में लेना चाहिए कि ये विरोध हमें ताकत दे रहा है और और ताकत के साथ, होशियारी के साथ अपने काम पर लगे रहना चाहिए, जनता की सेवा करते रहना चाहिए।
जी, क्या लगता है जिस तरीके से दोबारा आज आचार संहिता भी लग जाएगी और कुछ दिनों में टिकट भी डिक्लेयर हो जाएंगे, क्या लगता है कि अगर दोबारा टिकट होता है तो जनता दोबारा विधायक बनाएगी?
हाँ। कुछ अपने कारणों से कोई विपक्ष को एक मौका मिल जाता है तो वे, लेकिन राजनीतिक व्यक्ति का विरोध कोई मायने नहीं रखता। नरेंद्र मोदी का कितना विरोध हो रहा, वे दोबारा प्रधानमंत्री बन गए, पहले ज़्यादा सीटें आई, तो विरोध भी एक राजनीति का हिस्सा है। वो विरोध को ताकत के रूप में लेना चाहिए कि ये विरोध हमें ताकत दे रहा है और और ताकत के साथ, होशियारी के साथ अपने काम पर लगे रहना चाहिए, जनता की सेवा करते रहना चाहिए।
जी, क्या लगता है जिस तरीके से दोबारा आज आचार संहिता भी लग जाएगी और कुछ दिनों में टिकट भी डिक्लेयर हो जाएंगे, क्या लगता है कि अगर दोबारा टिकट होता है तो जनता दोबारा विधायक बनाएगी?
हाँ। नहीं, टिकट होता है तो मैं पहले सैंतीस हज़ार वोट जीतता था, मैं पचास हज़ार वोट जीतूँ, ये गारंटी है।
यानी कि क्षेत्र की जनता का भरपूर प्यार इस बार भी मिले।
हाँ, क्षेत्र की जनता, मैंने अरे भैया मैं मेरे पे कोई दाग नहीं लगा।
हम्म।
सबसे बड़ी बात तो है मेरा चरित्र साफ है, कोई चरित्र ऐसा दाग नहीं लगा मेरे चरित्र पर, कोई मेरे पर माफियावाद नहीं लगा कि मैंने किसी की ज़मीन कब्जाई या कब्जवाई, मैंने कोई दलाली खाई, कोई एक भी आरोप आरोप नहीं लगा, मैं बेदाग हूँ। पार्टी टिकट देती है तो पार्टी का निर्णय है, तो चुनाव लड़ेंगे और जीत कर दिखाएंगे।
ठीक है, तो ये थे हमारे साथ खतौली विधानसभा सीट से विक्रम सैनी जी, जो कि मौजूदा विधायक हैं और इस बार फिर दोबारा एक बार तैयारी में है चुनाव को लेकर। उनका साफ तौर पर कहना है कि अगर टिकट होता है तो इस बार फिर एक बार दोबारा विधायक यहाँ की जनता उन्हें बनाने की पूरी तैयारी में है। कैमरामैन विक्की के साथ मैं सोनू।